जय माता दी। नवरात्रि के उपलक्ष्य में आप सबका स्वागत है हमारे चैनल में। तो आइए हम आप लोगों को आज हम नवरात्रि के चल रहे हैं, तो आप लोगों को हम दुर्गा माँ नवरात्रि का व्रत कथा सुनाने जा रहे हैं। आप लोग कथा को सुनिए। शेरावाली की जय, जयकारा सच्चे दरबार की जय। नवरात्रि में कथा सुनने का बहुत बड़ा महत्व है। बृहस्पति जी बोले, हे ब्रह्मा जी, आप अत्यंत बुद्धिमान, सर्वशास्त्र और चारों वेदों को जानने वालों में श्रेष्ठ हैं हो। हे प्रभु, कृपा कर मेरा वचन सुनो। चैत, आश्विनी, माघ और आषाढ़ मास के शुक्ल पक्ष में नवरात्रि का व्रत और उत्सव क्यों किया जाता है? हे भगवान, इस पर इस व्रत का फल क्या है? जिस किस प्रकार करना उचित है और पहले इस व्रत को किसने किया है, जो विस्तार से कहो। बृहस्पति जी का ऐसा प्रश्न सुनकर ब्रह्मा जी कहने लगे कि हे बृहस्पति, प्राणियों का हित करने की इच्छा से तुमने बहुत ही अच्छा प्रश्न किया। जो मनुष्य मनोरथ पूर्ण करने वाली दुर्गा महादेवी सूर्य और नारायण का ध्यान करते हैं, वे मनुष्य धन्य हैं। यह नवरात्रि व्रत संपूर्ण कामनाओं को पूर्ण करने वाला है। इसके करने से पुत्र चाहने वाले को पुत्र, धन चाहने वाले को धन, विद्या चाहने वाले को विद्या और सुख चाहने वाले को सुख मिल सकता है और मिलता है। इस व्रत को करने से रोगी मनुष्य का रोग दूर हो जाता है और कारागार में पड़ा हुआ मनुष्य बंधन से छूट जाता है। मनुष्य की तमाम आपत्तियां दूर हो जाती हैं और सब कष्टों को हरने वाली माँ उसको कष्ट हरती हैं और उसके घर में संपूर्ण संपत्तियां आकर उपस्थित हो जाती हैं। बंध्या और काक बंध्या की इस व्रत के करने से पुत्र हो जाता है। समस्त पापों को दूर करने वाले इस व्रत के करने से ऐसा कौन सा मनोरथ है जो सिद्ध नहीं हो सकता। जो मनुष्य इस अल्प मनुष्य देह को पाकर भी नवरात्र का व्रत नहीं करता है, वह माता पिता की सेवा से विमुख होकर पाप का भागी होता है और वह अनेक दुखों को भोगता है। इसके उसके शरीर में अनेकों व्याधियाँ उत्पन्न होती हैं और वह संतान का सुख भी नहीं पाता है। इस प्रकार वह मूर्ख अनेक दुख भोगता है। इस व्रत को न करने वाला मूर्ख मनुष्य धन और धान्य से रहित हो भूख और प्यास से मारे पृथ्वी पर घूमता, पृथ्वी पर घूमता है और गूंगा हो जाता है। जो सुहागिन स्त्री भूल से इस व्रत को नहीं करती, वह पति से वहीन होकर नाना प्रकार के दुखों को भोगती हैं। यदि व्रत करने वाला मनुष्य सारे दिन उपवास न कर सके तो एक समय भोजन करे और उस दिन बांधव सहित नवरात्र व्रत कथा श्रवण करें। हे बृहस्पति, जिसने पहले इस महाव्रत को किया है, उसका पवित्र इतिहास में तुमने तुम्हें हम सुनाता हूँ, तुम सावधान होकर सुनो। इस प्रकार ब्रह्मा जी के वचन सुनकर बृहस्पति जी बोले, हे ब्रह्मा जी, मनुष्य को कल्याण करने वाले इस व्रत के इतिहास को मेरे लिए कहो और मैं सावधान होकर सुन रहा हूँ। आपकी शरण आए हुए मुझ पर कृपा करो। ब्रह्मा जी बोले, पीड़ित नाम के मनोहर नगर में एक अनाथ नाम का ब्राह्मण रहता था। वह भगवती दुर्गा का भक्त था। उसके संपूर्ण सद्गुणों से युक्त मानो ब्रह्मा की सबसे पहले रचना हो, ऐसी यथार्थ नाम वाली सुमित नाम की एक अत्यंत सुंदर कन्या पैदा हुई। वह कन्या सुमति अपने घर के बाल कपन में अपनी सहेलियों के साथ क्रीड़ा करती हुई इस प्रकार बढ़ने लगी जैसे शुक्ल पक्ष में चंद्रमा की कला बढ़ती है। उसका पिता प्रतिदिन दुर्गा जी की पूजा और होम किया करता था। उस समय वह भी नियम से वहाँ उपस्थित होती थी। एक दिन वह सुमित अपने सुमति अपने सखियों से सखियों के साथ खेलने लग लग गई और भगवती के पूजा में उपस्थित नहीं हुई। उसके पिता को पुत्री की ऐसी असावधानी देखकर क्रोध आया और पुत्री से कहने लगा कि पुत्री, आज प्रभात में तुमने भगवती का पूजन नहीं किया, इस कारण मैं किसी कुष्ठी और दरिद्री मनुष्य के साथ तेरा विवाह करूँगा। इस प्रकार कुपित पिता के वचन सुनकर सुमति को बड़ा दुख हुआ और अपने पिता से कहने लगी कि हे पिताजी, पिताश्री, मैं आपकी कन्या हूँ, मैं सब तरह से आपके अधीन हूँ, जैसे आप ही आपकी इच्छा हो ऐसा ही करो। रोगी कुष्ठी अथवा और किसी के साथ जैसे तुम्हारी इच्छा हो मेरा विवाह कर सकते हो। वही जो मेरे भाग्य में लिखा है, मेरा इस पर पूर्ण विश्वास है। मनुष्य न जाने कितने मनोरथों का चिंतन करता है, पर होता वही है जो भाग्य में विधाता ने लिखी है। जो जैसा करता है उसका फल भी उसी कर्म कर्म के अनुसार ही मिलता है, क्योंकि कर्म करना मनुष्य के अधीन है पर फल देव के अधीन। जैसे अग्नि में पड़े हुए त्रिराणी उसको अधिक प्रदीप्त कर देते हैं, उसी तरह अपनी कन्या के ऐसे निर्भयता से कहे हुए वचन सुनकर वह उस ब्राह्मण को और अधिक क्रोध आया। तब उसने अपनी कन्या का विवाह एक कुष्ठी से कर दिया और अत्यंत क्रोध होकर पुत्री से कहने लगा कि जाओ जाओ, जल्दी जाओ, अपने कर्म का फल भोगो। ऐ देखो, केवल भाग्य भरोसे रहकर क्या करती हो। उसी इस प्रकार से कहे हुए पिता के कटु वचनों को सुनकर सुमति अपने मन में विचार करने लगी, अहो मेरा बड़ा दुर्भाग्य है जिससे मैं मुझे ऐसा पति मिला। इस तरह अपने दुख का विचार करती हुई वह सुमति अपने पति के साथ वन में चली गई और भयावह कुशायुक्त उस स्थान पर उन्होंने वह रात बड़े कष्ट से व्यतीत किया कि उस गरीब बालिका की ऐसी दशा देखकर भगवती पूर्ण प्रभाव से प्रकट होकर सुमति के सुमति से कहने लगी कि हे दीन ब्राह्मणी, मैं तुम पर प्रसन्न हूँ, तुम जो चाहो वरदान मांग सकती हो, मैं प्रसन्न होने पर मनवांछित फल देने वाली हूँ। इस प्रकार भगवती दुर्गा का वचन सुनकर ब्राह्मणी ब्राह्मणी कहने लगी कि मैं आप कौन हैं जो मुझ पर प्रसन्न हुई हो, यह सब मेरे लिए कहो और मैं अपनी और मैं अपनी कृपा दृष्टि से मुझ दीन दासी को कृतार्थ करो। ऐसा ब्राह्मणी का वचन सुनकर देवी कहने लगी कि मैं आदि शक्ति हूँ मैं और मैं ही ब्रह्मांड विद्या सरस्वती हूँ। मैं प्रसन्न होने पर प्राणियों का दुख दूर कर उनको सुख प्रदान करती हूँ। हे ब्रह्माणी, मैं तुम पर तेरे पूर्व जन्म के पूर्ण के प्रभाव से प्रसन्न हूँ। मैं तुम्हारे पूर्व जन्म का वृत्तांत सुनाती हूँ, सुनो। तुम पूर्व जन्म में निषाद भील की स्त्री थी, अति पतिव्रता थी। उस एक दिन तेरे पति निषाद ने चोरी की। चोरी करने के कारण तुम दोनों को सिपाहियों ने पकड़ लिया और ले जाकर जेल खाने में कैद कर दिया। उन लोगों ने तेरे और एक उन लोगों ने तेरे को और तेरे पति को भोजन भी नहीं दिया। इस प्रकार नवरात्रि के दिन दिनों में तुमने न तो कुछ खाया और नहीं भी जल पिया। इस प्रकार दिन तक नौ दिन तक नवरात्र का व्रत हो गया। ब्रह्माणी, उस दिनों में जो व्रत हुआ उस व्रत के प्रभाव से प्रसन्न होकर तुम्हें मनवांछित वर देती हूँ। तुम्हारी जो इच्छा हो सो मांगो। इस प्रकार दुर्गा जी के कहने हु, कहे हुए वचन वचन सुनकर ब्रह्माणी बोली कि अगर आप मुझ पर प्रसन्न हैं तो मैं, हे दुर्गे माँ, मैं आपको प्रणाम करती हूँ, कोट कोट प्रणाम करती हूँ। कृपा करके मेरे पति के कोष्ठ को दूर करें। देवी कहने लगी कि उन दिनों मैं तुम जो तुमने व्रत किया था उस व्रत के एक दिन का पूर्ण अपने पति का कोढ़ दूर करने के लिए अर्पणा करो और मेरे प्रभाव से तेरा पति कोढ़ से रहित और सोने के समान शरीर वाला हो जाएगा। ब्रह्मा जी बोले, इस प्रकार देवी का वचन सुनकर वह ब्रह्माणी बहुत प्रसन्न हुई और पति के निरोग करने की इच्छा से ठीक है ऐसे बोली। तब उसके पति का शरीर भगवती दुर्गा की कृपा से कुष्ठहीन होकर अति कांति युक्त होकर हो गया, जिसकी कांति के सामने चंद्रमा भी कांति भी क्षीण हो जाती है। वह ब्रह्माणी हो वह ब्रह्माणी पति की मनोहर देह को देखकर देवी को अति पर पराक्रमी वाली समझकर स्तुति करने लगी कि हे दुर्गे, आप दुर्गत को दूर करने वाले, दिनों जगत और दिनों जगत का संताप हरने वाले, समस्त समस्त दुखों को दूर करने वाले, रोगी मनुष्य को निरोग करने वाले, मनुष्य प्रसन्न होने पर मनवांछित वर वस्तु को देने वाले और दुष्ट मनुष्य का नाश करने वाले हो। तुम ही सारे जगत की माता और पिता हो। हे अम्बे, मुझ अपराध रहित अम्बला अम्बला का मेरे पिता ने कुष्ठ रोगी के साथ विवाह कर मुझ मुझे घर से निकाल दिया। उसकी निकाली हुई पृथ्वी पर घूमने लगी। आपने ही मेरा इस आपत्ति रूपी समुद्र से उद्धार किया। हे देवी, मैं आपको प्रणाम करती हूँ। देवी, आपको प्रणाम करती हूँ, मुझ दिन रक्षा करो। ब्रह्माणी बोली, हे बृहस्पति, इसी प्रकार उस सुमति ने मन से देवी की बहुत स्तुति की। उसकी की स्तुति सुनकर देवी को बहुत संतोष हुआ और ब्रह्माणी से कहने लगी कि हे ब्रह्माणी, तेरे उदालय नाम का अतीत बुद्धिमान अति बुद्धिमान, धन्यवान, कीर्तिवान, जितेंद्रिय पुत्र सिद्ध ही होगा। ऐसा कहकर वह देवी उस ब्रह्माणी से भी फिर कहने लगी कि हे ब्रह्माणी, जो कुछ तेरी इच्छा हो वही बनवा मनवांछित वस्तु मांग सकती है। ऐसा भगवती दुर्गा का वचन सुनकर सुमति बोली कि हे भगवती दुर्गे, आप अगर आप मेरे पर प्रसन्न हैं तो कृपा कर मुझे नवरात्रि की विधि बताइए। हे दयावती दयावती, जिस विधि से नवरात्रि व्रत करने से आप प्रसन्न होती हैं, उस विधि और उसके फल को मेरे लिए विस्तार से वर्णन करें।
इस प्रकार ब्रह्माणी के वचन सुनकर दुर्गा कहने लगी कि मैं तुम्हारे लिए संपूर्ण पापों को दूर करने वाले नवरात्रि व्रत विधि को बतलाती हूँ, जिसकी सुनने से तमाम पापों से छूटकर मोक्ष की प्राप्ति हो जाती है। अश्विनी मास के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा से ले देकर प्रतिपदा से लेकर नौ दिन तक का विधि पूर्वक व्रत करने, यदि दिन भर का व्रत न कर सकें तो एक समय का भोजन करें। पढ़े लिखे ब्राह्मणों से पूछकर घट स्थापना करें और वाटिका बनाकर उसको उसको प्रतिदिन जल से सींचे। महाकाली महाकाली, महालक्ष्मी, महासरस्वती इनकी तीनों मूर्तियाँ बनाकर उनकी नित्य विधि विधि सहित पूजा करें और पुष्पों से विधि अर्घ दें। बिजौरा के फूल से अर्घ देने से रूप की प्राप्ति होती है। जायफल से कीर्ति, धाग से कार्य की सिद्धि होती है। आंवले से सुख और केले से भूषण की प्राप्ति होती है। ये इस प्रकार फलों से अर्घ देकर अथा विधि हवन करें। खांड, घी, गेहूं, शहद, जौ, तिल, बिल्व, नारियल, धाग और कदम इसमें हवन करें। गेहूं से हवन करने से लक्ष्मी की प्राप्ति होती है। खीर व चंपा के पुष्पों से धन और पत्तों से तेज और सुख की प्राप्ति होती है। आंवले, आंवलों से कीर्ति और केले से पुत्र की प्राप्ति होती है। कमल से राज सम्मान और धागों से सुख संपत्ति की प्राप्ति होती है। खांड, घी, नारियल, शहद, जौ और तिल उसमें तथा फलों से होम करने, होम करें। मनवांछित वस्तु की प्राप्ति होती है। व्रत करने वाला मनुष्य इस विधि विधान से होम कर आचार्य आचार्य को अत्यंत नम्रता से के साथ प्रणाम करें। यज्ञ की सिद्धि के लिए उसे दक्षिणा दे। इस महाव्रत को पहले बताई हुई विधि के अनुसार जो कोई करता है उसके सब आदि दिया जाता है और उसका करोड़ों गुना मिलता है। इस नवरात्र के व्रत करने से ही अश्वमेध यज्ञ का फल मिलता है। ये ब्रह्माणी इस संपूर्ण कामनाओं को पूर्ण करने वाले उत्तम व्रत को तीर्थ मंदिर अथवा घर में ही विधि के अनुसार करें। ब्रह्माणी बोली कि हे बृहस्पति, इस प्रकार ब्रह्माणी को व्रत की विधि और फल बताकर देवी अंत ध्यान हो गई। जो मनुष्य का मनुष्य या स्त्री इस व्रत को भक्तिपूर्वक करता है वह इस लोक में सुख भोग कर अनंत को दुर्बल मोक्ष को प्राप्त होता है। हे बृहस्पति, इस दुर्बले व्रत करूं मैंने तुम्हारे लिए बतलाया है। ऐसे ब्राह्मणी ने वचन सुनकर बृहस्पति के आनंद के कारण रोमांचित हो गई।
और ब्रह्मा जी ने कहने लगे, हे ब्रह्माणी, अपने आपने मुझ पर अति कृपा की, जो अमृत के समान इस नवरात्रि व्रत का महात्म्य सुनाया। इस हे प्रभु, ऐसे आपके बिना और कौन इस महात्म्य को सुना सकता है। ऐसे बृहस्पति जी के वचन सुनकर ब्रह्मा जी बोले कि हे बृहस्पति, तुमने सब प्राणियों का हित करने वाले इस अलौकिक व्रत को पूछा, इसलिए तुम धन्य हो। यह भगवती शक्ति संपूर्ण लोकों का पालन करने वाली है। इस महादेवी के प्रभाव को कौन जान सकता है। बोलो जय माता की जय। जयकारा शेरा वाली की जय, साचे दरबार की जय, जेता वाली माता तेरी सदा ही जय। ओम जयंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा स्वधा नमोस्तुते। ओम जयंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा स्वधा नमस्ते। ओम।